सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष क्या नाम है? अलका मित्तल। अच्छा, अलका से याद आएगा अलका उपाध्याय का नाम, वो अभी National Highways Authority of India के अध्यक्ष बनी थी। और उपाध्याय से याद आएगा आपको अनुकृति उपाध्याय का नाम, जिन्होंने अपने किंत्सुगी नाम के उपन्यास के लिए सुशीला देवी पुरस्कार 2021 जीता था। वैसे अलका मित्तल में से आपको मित्तल से भी दो नाम याद आने चाहिए, एक तो रवि मित्तल जो कि अभी Insolvency and Bankruptcy Board of India के चेयरमैन बने, और एक गीता मित्तल जो कि Table Tennis Federation of India के संचालन के लिए प्रशासकों एडमिनिस्ट्रेटर्स की समिति के अध्यक्ष बनी है। बताओ भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम कहाँ पे खुला है? तो आंसर होगा हैदराबाद में। अच्छा, भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहाँ पे खुला? ये भी खुला हैदराबाद में। बाकी माइक्रोसॉफ्ट हैदराबाद में ही भारत का सबसे बड़ा और चौथा डेटा सेंटर क्षेत्र स्थापित करेगा। फिक्की के प्रेसिडेंट अभी कौन बन गए? संजीव मेहता। और फिक्की के डायरेक्टर जनरल भी नए बने हैं, उनका नाम है अरुण चावला। फिक्की मतलब Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. अच्छा, हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम कैटलिन नोवाक है। और अगर मैं आपसे पूछूं बारबाडोस के अभी पहली प्रेसिडेंट कौन बनी, तो आंसर होगा डैम सेंड्रा मैसन। और बारबाडोस के अभी फिर से प्रधानमंत्री बन गई हैं मिया मोटली। बताओ किस राज्य ने महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की, तो आंसर होगा हरियाणा। हरियाणा ने ही अभी अंबाला बस स्टैंड का नाम सुषमा स्वराज बस स्टैंड कर दिया। और Skoch State of Governance ranking 2021 में कौन सा राज्य पहले स्थान में रहा था? आंध्र प्रदेश। अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस ये हम 10 मार्च को मनाते हैं, इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस। और इस दिन को मनाने का प्रस्ताव किसने रखा है? कतर ने रखा है। अच्छा, जज से याद आएगा, हाईकोर्ट की पहली महिला जज का नाम क्या है? अन्ना चांडी है, केरल हाईकोर्ट से। और हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस थी लीला सेठ, हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज फातिमा बीवी थी। पहली महिला चीफ जस्टिस अभी सुप्रीम कोर्ट में कोई भी नहीं है अभी तक, तो फ्यूचर में हो सकती है कौन? बीवी नागरत्न। वैसे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? The Hague, Netherland में। अच्छा, अभी पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी थी? आयशा मलिक बनी थी। बाकी आपको पता है यूएस के सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज कौन बनी है? केतानजी ब्राउन जैक्सन। और अभी केन्या की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी थी? मार्था कुम बनी थी। ये नाम न्यूज में थे अभी। On board my years in BCCI, ये किसकी आत्मकथा है? रत्नाकर शेट्टी की। ये बीसीसीआई के पहले मुख्य प्रशासनिक अधिकारी थे। और अभी इस बुक को बीसीसीआई और आईसीसी के पूर्व अध्यक्ष शरद पवार ने लॉन्च किया। साउथ कोरिया के नए राष्ट्रपति कौन बन गए? युंग सुक येओल।
वर्ल्ड किडनी डे हमने मनाया अभी 10 मार्च को। एक्चुअली में मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाते हैं, तो 10 मार्च को मनाया। थीम क्या है? Kidney health for all. फिर बताइए विश्व शरणार्थी दिवस वर्ल्ड रेफ्यूजी डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 20 जून को। इसकी थीम क्या थी? Whoever whatever every ever has a right to seek safety. बताओ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को मनाते हैं, आप सबको पता है। लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगी इस बार की थीम क्या है? मानवता के लिए योग, योगा फॉर ह्यूमैनिटी। इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? मैसूर, कर्नाटक में। वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे कब मनाते हैं? तो ये 21 जून को मनाते हैं। इसकी थीम क्या है? Hydrography contributing to the United Nation Ocean Decade. World music day, विश्व संगीत दिवस 21 जून को ही मनाते हैं ये भी। इसकी थीम है म्यूजिक ऑन इंटरसेक्शन। अच्छा मुझे ये बताओ पंडित रविशंकर जी का संबंध किससे था? तो आंसर होगा वो सितार वाद्य यंत्र से उनका संबंध था। अल्लाह रखा का तबला से, जाकिर खान का उनका भी तबला से, और उस्ताद बिस्मिल्लाह खान शहनाई वादक थे। अच्छा पंडित भीमसेन जोशी की याद रखना, किराना घराना से ताल्लुक रखते थे ये। फिर बताओ अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाते हैं? 23 जून को। क्या थीम है? एक साथ शांतिपूर्ण विश्व के लिए, together for a peaceful world. और मैं आपको बता दूं 23 जून को ही अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस और United Nation Public Service Day, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस भी मनाया जाता है। वैसे भारत में लोक सेवा दिवस कब मनाते हैं? 21 अप्रैल को मनाते हैं। और हमारे यूपीएससी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? मनोज सोनी है। ये नया अपॉइंटमेंट है, ध्यान रखना। और फादर ऑफ सिविल सर्विसेज, लोक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को। चलो बताओ the struggle for police reforms in India, इस बुक को किसने लिखा है? प्रकाश सिंह ने लिखा है। किस राज्य का जामताड़ा जिला ये देश का पहला जिला बना था जिसके हर गांव में पुस्तकालय है? तो आंसर होगा झारखंड का। अच्छा क्वेश्चन है ये। The boy who wrote a constitution नाम की बुक को किसने लिखा? राजेश तलवार ने लिखा है। Not just a night watchman, इस बुक को किसने लिखा है? विनोद रॉय ने लिखा है। और the Maverick the Maverick effect book को लिखा है हरीश मेहता ने। ये कौन थे या ये कौन है? ये नैसकॉम के पहले अध्यक्ष थे। वर्तमान में कौन है नैसकॉम के अध्यक्ष? ये नया अपॉइंटमेंट है, कृष्णन रामानुजम है, ध्यान रखना। अब पुराने महीने के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे। अब बताइए अंतर्राष्ट्रीय आहार निषेध दिवस, इंटरनेशनल नो डाइट डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 6 मई को। अगर मैं आपसे पूछूं वर्ल्ड फूड डे कब होता है तो 16 अक्टूबर को होता है। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब होता है? 7 जून को होता है। अच्छा बताइए आरपीएफ ने अवैध तंबाकू उत्पादों के परिवहन को रोकने के लिए कौन सा अभियान चलाया? तो आंसर होगा ऑपरेशन सतर्क। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव बनने वाली पहली अश्वेत महिला व एल प्लस व्यक्ति कौन बनी है? तो आंसर होगा करीन जॉन पियर। बताओ लीडर पॉलिटिशियन सिटीजन्स नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा रशीद किदवई ने। किसने Wangari Maathai forest champions award 2022 को जीता? तो आंसर होगा सेसिल नदजे बेट ने। ये कैमरून की कार्यकर्ता है। भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला ये कौन स्थापित करेगा? तो आंसर होगा उड़ीसा। कहाँ पे? भुवनेश्वर में, यानी कि ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी, ट्राई होब इसे बोला गया शॉर्ट में। विश्व विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे 2022 ये कब मनाया गया? 5 मई को। थीम क्या है? सुरक्षा के लिए एकजुट हों और अपने हाथों को साफ करें। भारत का अपनी पहली तरह का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब कहाँ पे स्थापित किया गया? हैदराबाद में। जिसका उद्देश्य क्या है? फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में कुशल और टिकाऊ प्रौद्योगिकी को शामिल करना और बढ़ावा देना। किस राज्य सरकार ने जीवला योजना शुरू की? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। इसमें कैदियों को लोन दिया जाएगा पचास हजार रुपये तक का। फिर बताओ अभी किसे विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा सिंथिया रोसेंजवेग को। ये नासा की जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक हैं। और 2021 में किसे मिला था ये world food prize award? Shakuntala Harike Thilsted को। बताओ विश्व एथलेटिक्स दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 7 मई को। और नेशनल स्पोर्ट्स डे 29 अगस्त को मनाते हैं। महान हॉकी प्लेयर थे मेजर ध्यानचंद जी, उनके जन्मदिन को। अगर आपसे पूछा जाए कि अभी world games athlete of the year का अवार्ड 2021 के लिए किसे मिला था, तो भारतीय हॉकी टीम के जो गोलकीपर हैं पी आर श्रीजेश को। किस राज्य ने vehicle movement tracking system mobile application को लॉन्च किया? तो आंसर होगा हरियाणा। तो रेत या दूसरे खनन सामग्री ले जाने वाले जो वाहन होते हैं उनको ट्रैक करने के लिए ये। चर्चा में रही नेथन्ना बीमा योजना का संबंध किस राज्य से है? तो आंसर होगा तेलंगाना। नेथन्ना का मतलब होता है बुनकर। तो अभी तेलंगाना सरकार ने ही बुनकरों के लिए इस योजना के तहत बीमा कवरेज के विस्तार की घोषणा की है। 5 लाख रुपए का बीमा कवरेज मिलेगा। किसे निर्मला देशपांडे स्मृति विश्व शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? रिटायर्ड जनरल तेज कौल को। कौन 8000 मीटर से अधिक ऊंची 5 चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई? प्रियंका मोहिते। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा अर्धशतक लगाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज कौन बने? तो आंसर होगा डेविड वार्नर। ये ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर है। भारत के रजिस्ट्रार जनरल के द्वारा जारी सांख्यिकी पर वार्षिक रिपोर्ट 2020 के अनुसार देश में सबसे ज्यादा लिंगानुपात कहां पर है? तो आंसर होगा लद्दाख में 1104। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश 1011 और सबसे कम बताया गया मणिपुर में 880। इंडियन एयरफोर्स के महानिदेशक के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया? तो संजीव कपूर को। वैसे हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी है। और एयरफोर्स डे कब मनाते हैं? 8 अक्टूबर को।
बताओ परिसीमन आयोग ने यूनियन टेरिटरी जो है जम्मू कश्मीर उसके लिए कितने विधानसभा क्षेत्र रखे हैं? तो आंसर होगा नब्बे। और जम्मू कश्मीर के लिए जो ये परिसीमन आयोग के इसके अध्यक्ष कौन थी? रंजना प्रकाश देसाई। चलो आप बताओ रंजना प्रकाश देसाई अभी ये क्या बनी है? अपॉइंटमेंट पे हमने पढ़ा था इनके बारे में, बताओ।